दोस्तों, मैथ्स क्लासेस में आपका स्वागत है। हम गांधी संस्कार परीक्षा 2019 गांधी जी की आत्मकथा सत्य के मेरे प्रयोग आधारित प्रश्नोत्तरी का भाग 5 हम लेकर आए हैं। दोस्तों, भाग 4 पर हम क्वेश्चंस बना चुके हैं। आशा करता हूं कि आपको वो हमारे क्वेश्चंस पसंद आ रहे होंगे। भाग 5 के अंदर पहला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन आता है कि गांधी जी के अनुसार एंड्रूज की त्रिमूर्ति में कौन शामिल नहीं है। गांधी जी ने त्रिमूर्ति देखी थी एंड्रूज की, उसके अंदर 3 लोग थे। कौन कौन थे दोस्तों उसके अंदर? कविवर थे, श्रद्धानंद थे, सुशील रुद्र थे, लेकिन दीनशाह वाचा उसके अंदर नहीं थे। तो इसका आंसर होगा दोस्तों दीनशाह वाचा। क्वेश्चन नंबर 2 आता है दोस्तों कि भारत आगमन पर किस जीत को गांधी जी ने सत्याग्रह की शुरुआत माना था। गांधी जी ने कुछ विद्रोह छोड़कर गए थे। जब गांधी जी बाहर गए थे तब गांधी जी वहां से वापस जब भारत लौट कर आए तो गांधी जी को वहां भारत लौटकर आने पर उन्हें एक सूचना मिली जिसे उन्होंने माना कि हिंदुस्तान में भी अब सत्याग्रह की शुरुआत हो चुकी है। और वो हिंदुस्तान में सत्याग्रह की शुरुआत थी दोस्तों वीरमगाम का चुंगीकर हटाने के लिए, क्योंकि गांधी जी ये नौगाम चुंगीगर और गोखले द्वारा आश्रम धन उपलब्ध कराना, ये ऑप्शंस गलत है इसके अंदर। वीरमगाम पे जो एक बार जब अंग्रेजों ने चुंगीकर लगाया था तो वीरमगाम का जो चुंगीकर हट गया था, तो इस कारण इसका गांधी जी ने माना कि अब हिंदुस्तान में भी सत्याग्रह की शुरुआत हो चुकी है। क्वेश्चन नंबर 3 आता है दोस्तों कि काका के नाम से कौन प्रसिद्ध थे? काका के नाम से केशवराव देशपांडे, हरिहर शर्मा, फड़के ये प्रसिद्ध नहीं थे। कालेलकर है जो काका के नाम से प्रसिद्ध थे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 4 आता है दोस्तों कि भारत आगमन पर किसने गांधी जी को 1 वर्ष तक के लिए घूमने की प्रतिज्ञा दिलवाई? जब गांधी जी भारत आए तो उनको 1 वर्ष के लिए देश में घूमने के लिए कहा गया और उनको प्रतिज्ञा दिलवाई थी गोपाल कृष्ण गोखले ने। बाल गंगाधर तिलक ने नहीं दिलाई थी। फिरोज शाह मेहता, रविंद्रनाथ टैगोर ये ऑप्शन गलत है। गोपाल कृष्ण गोखले। दोस्तों पिछले भागों में हमने एक जिक्र किया था गोपाल कृष्ण गोखले से गांधी जी की मुलाकात कहाँ हुई थी। गोपाल कृष्ण गोखले से गांधी जी की मुलाकात हुई थी पुणे के अंदर, जिसके साथ पुणे के अंदर हुई थी और गांधी जी ने उनके साथ 28 दिन का समय व्यतीत किया था। इसके बाद क्वेश्चन आता है दोस्तों पांचवा कि निम्न में से किसको गांधी जी द्वारा दी गई संज्ञा सही है। अब गांधी जी जिन जिन महापुरुषों से मिलते थे उनसे कुछ ना कुछ सीखते थे और उनको अलग अलग एक संज्ञा दे दिया करते थे। उसके अंदर सबसे पहले आता है फिरोज शाह मेहता को उन्होंने हिमालय बताया, हिंदुस्तान का हिमालय को उन्होंने फिरोज शाह मेहता को हिंदुस्तान का हिमालय बताया। बाल गंगाधर तिलक को उन्होंने सागर बताया। गोपाल कृष्ण गोखले को उन्होंने गंगा बताया, जो हिंदुस्तान की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है गंगा। उपयुक्त चारों ऑप्शन सही है दोस्तों। दोस्तों याद रखने योग्य है कि फिरोज शाह मेहता को उन्होंने बताया हिमालय, फिरोज शाह मेहता को बताया हिमालय, बाल गंगाधर तिलक को बताया सागर, गोपाल कृष्ण गोखले को बताया गंगा।
क्वेश्चन नंबर 6 लेकर आते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 6 आता है कि गांधी जी ने अपनी आत्मकथा में पाखाने को स्वच्छता पर अत्यधिक बल दिया कि पाखाने को हमेशा स्वच्छ रखना चाहिए। ये पाखाना क्या होता है दोस्तों? दोस्तों मूत्रालय को पाखाना नहीं बोलता, जो शौचालय होता है हमारा, रसोई घर, बैठक कक्ष, इनको पाखालय नहीं बोला जाता है। जो शौचालय होता है उसको पाखाना बोला जाता है। गांधी जी ने अपनी आत्मकथा सत्य के साथ मेरे प्रयोग के अंदर कहा है, बल देकर कहा है कि अपने पाखाने को हमेशा स्वच्छ रखे। पाखाना गुजराती शब्द बोला जाता है, शौचालय को गुजराती में पाखाना बोला जाता है। वर्तमान केंद्र सरकार ने गांधी जी के सम्मान में पाखाने की स्वच्छता पर आधारित कौन सी योजना चलाई थी? वर्तमान जो केंद्र सरकार है उसने गांधी जी के सम्मान में पाखाने की स्वच्छता की योजना चलाई। जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र जी मोदी ने एक योजना चलाई है, उस योजना का नाम क्या है? उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री जनधन योजना, मुद्रा योजना, स्वच्छ भारत अभियान। स्वच्छ भारत अभियान जो योजना चलाई है जिसमें गांधी जी के सम्मान में कि पाखाने को स्वच्छ रखें अपने, जिसके अंदर दोस्तों गांधी मोदी जी ने योजना चलाई स्वच्छ भारत अभियान, जिसमें हर घर के अंदर शौचालय बनाने के लिए बनाई गई। दोस्तों थोड़ा सा स्वच्छ भारत अभियान के बारे में बात कर लेते हैं कि इसके अंदर क्या है कि ये केंद्र सरकार और राज्य सरकार के संयुक्त रूप से एक योजना है जिसके अंदर हर घर वालों को 12,000 रुपये की राशि दी जाती है, जिसको 75% और 25% के भागों में बांटा गया है, जिसमें 8,000 और 4,000 केंद्र सरकार राज्य सरकार के द्वारा लोगों को दिया जाता है। इसके बाद आती है दोस्तों ये उज्ज्वला योजना। इसके बारे में भी थोड़ा सा हम बता देते हैं। उज्ज्वला योजना गरीब लोगों के लिए थी, जो गरीब लोग गैस का कनेक्शन नहीं लिया जाता था, चूल्हे पर रोटी बनाते थे, प्रदूषण मुक्त करने के लिए उज्ज्वला योजना दी गई, जिन्हें नियमित रियायती दर के ऊपर गैस कनेक्शन उपलब्ध कराया गया। इसके बाद दोस्तों प्रधानमंत्री जनधन योजना। प्रधानमंत्री जनधन योजना, बैंक खाता खुलवाएं सभी लोग अपना और बैंक के द्वारा ही लेन देन करें। इसके बाद आता है दोस्तों मुद्रा योजना। मुद्रा योजना भी वही आती है जो गरीब लोग, गरीब का अर्थात मतलब जो लोग व्यवसाय करना चाहते हैं किंतु वित्त समस्या के कारण अपनी व्यवसाय नहीं चला पाते हैं, उनको लोन देने के लिए मुद्रा योजना चलाई थी, उसको मुद्रा योजना बोला जाता है। ये 3-4 योजनाएं थी जिनके बारे में हमने जिक्र किया है। इसके बाद क्वेश्चन आता है, आठवां क्वेश्चन आता है कि 1915 में कुंभ मेले में गांधी जी कहाँ गए थे? कुंभ मेले में गांधी जी उज्जैन, नासिक या ऋषिकेश नहीं गए थे, हरिद्वार गए थे। इसके अंदर बताया जाता है दोस्तों कि जब कुंभ के मेले में गांधी जी गए थे, और जब कुंभ के मेले में गांधी जी गए तो उन्हें वहां पर बहुत सारी अनियमितताएं देखी और ऐसी स्थिति देखकर वो ओतप्रोत, वो मतलब कहने का मतलब आश्चर्यचकित हो गए कि ये क्या हो रहा है हिंदुस्तान के अंदर, किस तरीके से लोग पाखंड के पीछे दौड़े जा रहे हैं। तो इसके अंदर एक क्वेश्चन बनता है जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। कुछ क्वेश्चंस बनाए दोस्तों, इसलिए मैं अभी पहले नहीं बताना चाहूँगा उसको। कि क्वेश्चन नंबर 9 आता है कि कुंभ के मेले में ट्रेन से जाने वाले हिंदू श्रद्धालु किस नाम का पानी पीते थे? ट्रेन के अंदर जब हिंदू श्रद्धालु जाते थे तो उन्हें हिंदू नाम पानी नाम का एक पानी मिलता था, वो पानी पीते थे। शीतल पानी, मुसलमान पानी, बिस्लरी पानी, ये सब एक ऑप्शन गलत है, इस टाइप के कोई पानी नहीं मिलता था उस टाइम पे। तो हिंदू पानी नाम का जो ऑप्शन है वो सही है कि कुंभ के मेले में ट्रेन से जो हिंदू श्रद्धालु इस नाम का पानी पीते थे, हिंदू पानी नाम का पानी पीते थे।
अब कुंभ के मेले के दौरान गांधी जी ने क्या पाखंड देखे? जब गांधी जी गए वहां पर मेले के अंदर और गांधी जी ने वहां पर उन्हें पाखंड का नाम दिया कि पाखंड क्या होता है कि दोस्तों किसी धर्म के प्रति उन्होंने आलोचना नहीं की थी, लेकिन उन्होंने बताया कि लोगों को अपने धर्म के प्रति सकारात्मक सोच रखनी चाहिए। तो कुंभ के मेले के दौरान गांधी जी ने देखा कि एक तो 5 पैरों वाली गाय, एक कुछ साधु थे जो 5 पैरों वाली गाय लेकर आए थे, उसके नाम पर वो चंदा मांग रहे थे। साधुओं का भोंडापन, मतलब साधु किस प्रकार से विचित्र वेश बनाकर आते हैं और लोगों के सामने पैसा मांगते हैं, लोगों को पागल बनाते हैं। लोगों की अदूरदर्शिता, अदूरदर्शिता का मतलब होता है कि दूर की सोच नहीं रख पाते हैं, लोग नहीं सोच पाते कि इसको करने से उसका प्रतिफल क्या मिलेगा, इसको नहीं करने से इसका क्या नुकसान होगा, क्या फायदा होगा, लोग नहीं देख पाते, समझ पाते हैं। लोगों की अदूरदर्शिता। ये चारों ऑप्शन सही है दोस्तों कि गांधी जी ने ये चारों पाखंड देखे थे वहां पर। फिर गांधी जी ने अनुमान लगाया कि जब गांधी जी वहां पर कुंभ के मेले में थे और गांधी जी ने देखा कि कुंभ के मेले के अंदर कि इतने सारे लोग आए, तो गांधी जी ने उसकी कोई अनुमानित संख्या बताई है अपने सत्य पर आधारित मेरे प्रयोग के अंदर कि अनुमानित है वहां पर कुल 17 लाख लोग आए होंगे। 20 लाख, 16 लाख, 15 लाख ऑप्शन गलत है कि अनुमानित वहां पर 17 लाख लोगों की उपस्थिति थी जो एक समय पर लोग आए थे कुंभ के मेले के अंदर, हरिद्वार के अंदर गंगा नदी का स्नान करने के लिए। ये 11 क्वेश्चन हुए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 12 में बात करते हैं कि कुंभ के मेले के दौरान खाने में 5 चीज़ों से अधिक चीज़ें लेने का व्रत लिया, इससे उनको क्या लाभ हुआ? गांधी जी ने अपना ब्रह्मचर्य अपनाया था, हमने पहले बात कर चुके हैं इस बारे में। तो उन्होंने जब कुंभ के मेले में गए, वहां पर ओत परोत अलग अलग चीज़ें खाने को मिलती थी वहां पर, तो गांधी जी ने कुछ चीज़ें लेने के लिए व्रत किया उन्होंने कि मैं इससे ज़्यादा चीज़ें नहीं लूँगा। तो उससे उन्हें फ़ायदा क्या क्या हुआ, कम खाने से क्या क्या चीज़ें का फ़ायदा मिला? उनका जीवन काल बढ़ा, सही बात है, बीमारियों से भी रक्षा होती है, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन आसान हो जाता है। सारे ऑप्शन सही है। ब्रह्मचर्य व्रत मतलब क्या है कि खाने में केवल फलाहार लेना है। क्वेश्चन नंबर 13 कि गांधी जी ने स्वामी श्रद्धानंद को जनेऊ नहीं धारण करने का क्या कारण बताया? जब स्वामी श्रद्धानंद ने गांधी जी को कहा कि आपको भी जनेऊ धारण करना चाहिए, गांधी जी ने इसका विरोध किया और मना कर दिया कि मैं जनेऊ धारण नहीं करूंगा, जिस तरह नॉर्मल साधारण व्यक्ति है, साधारण लोग हैं, उसी प्रकार मैं भी रहूंगा। इसका उन्होंने एक कारण ये बताया कि जनेऊधारियों ने सामाजिक असमानता को बढ़ावा दिया है। सामाजिक असमानता का मतलब ऊंच नीच का भाव बढ़ाया है कि कुछ लोग होते हैं जो ऊंचे होते हैं, अपने आप को ऊंचा समझते हैं, कुछ लोग जो दूसरे लोग होते हैं उनको नीचा समझते हैं। असंख्य हिंदू हिंदू होते हुए भी जनेऊ नहीं पहनते हैं, ये कोई कारण नहीं था। जनेऊधारी अस्पृश्यता को बढ़ावा देते हैं, जनेऊधारी ऊंच नीच को समाप्त नहीं कर पाते हैं, ये बिल्कुल सही है। तो जनेऊधारियों ने सामाजिक असमानता को बढ़ाया है, ये कारण उन्होंने नहीं बताया था, उन्होंने ये तीनों कारण बताए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 आता है कि गांधी जी ने सत्याग्रह आश्रम की स्थापना कब की थी? गांधी जी ने सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की थी 25 मई 1915 को। 25 मई 1917, 1914, 13 गलत है। 25 मई 1915 को गांधी जी ने सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर 15 आता है दोस्तों कि गांधी जी ने अहमदाबाद में बसने का निर्णय क्यों किया? गांधी जी ने अंत में जब गांधी जी को रहना था कहीं पे, तो गांधी जी ने अपने पसंद का नगर चुना तो उन्होंने अहमदाबाद ही चुना। इसके पीछे क्या कारण थे कि वो स्वयं गुजराती थे, बिल्कुल सही बात है। अहमदाबाद में हाथ बुनाई केंद्र होने के कारण, पहले भी गांधी जी की से पहले भी अहमदाबाद में हाथ बुनाई केंद्र चलता था। गांधी जी हमेशा सूत कातने, स्वदेशी खादी का उपयोग करने के समर्थन में रहते थे हमेशा। तो अहमदाबाद में हाथ बुनाई का केंद्र था, यह भी एक कारण था जो गांधी जी को वहां तक खींच कर ले गया। और गुजरात का मुख्य नगर होने के कारण उपरोक्त सभी चारों ऑप्शन, तीनों ऑप्शन सही है। Question number next, question number 16 कि दक्षिण अफ्रीका में गिरमिटियों पर लगा 3 पौंड का कर कब समाप्त कर दिया गया? गिरमिटिया, दोस्तों गिरमिटिया को अंग्रेज किस नाम से बुलाते थे? कुली के नाम से बुलाते थे। और गिरमिटिया इस शब्द का हिंदी अर्थ क्या होता था? इकरारनामा। हमने पिछले भागों में इसका जिक्र किया है। हम जब पांचवा भाग पढ़ रहे हैं तो जरूरत है कि चारों भाग हमारे दिमाग के अंदर उपस्थित हो दोस्तों। तो गिरमिटियों पर 3 पौंड का कर लगा था। अब आप बताइए थोड़ा सा एक बार कि अंग्रेजों ने कितने का कर लगाना चाहा था गिरमिटियों पर? सोचिए एक सेकंड में। बिल्कुल, अंग्रेजों ने गिरमिटियों पर 20 पौंड का कर लगाना चाहा था, जिसे गांधी जी और भारत के लोगों के समर्थन के कारण घटाकर 3 पौंड कर दिया गया और अंततः उसे समाप्त कर दिया गया। कब? 1914 के अंदर। 13, 15 और 16 ऑप्शन गलत है। गिरमिटिया प्रथा कब समाप्त हुई? गिरमिटिया प्रथा समाप्त हुई 1917 के अंदर। 15, 14, 16 गलत है। 1917 के अंदर गिरमिटिया प्रथा ही समाप्त हो गई। 1914 के अंदर तो गिरमिटियों पर लगने वाला जो कर था वो खत्म हुआ और 1917 के अंदर गिरमिटिया प्रथा ही समाप्त हो गई। ये गिरमिटिया प्रथा क्या थी दोस्तों, इसके बारे में मैंने थोड़ा सा सर्च किया है। ये गिरमिटिया प्रथा एक ऐसी प्रथा होती थी जिसके अंदर लोगों से जबरदस्ती साइन करवा लिए जाते थे कि वो हमारे यहाँ पर लोगों को काम करेंगे, सेवा के लिए काम करेंगे, हमारे जी हुजूरी करेंगे, कहने का तात्पर्य, और तब तक करते रहेंगे जब तक वो अंग्रेज सरकार चाहेगी। अंग्रेज सरकार ने वहाँ पर 5 साल का नियम बनाया था। उसके बाद अगर या तो वो लोग वापस हिंदुस्तान चले जाए, नहीं तो वहाँ पर जो कमाई के रूप में रह रहे हैं, कुछ पैसा कमाने के लिए वहाँ पर ठहरे हैं, तो उन्हें वहाँ पर रहने के लिए टैक्स देना पड़ेगा, जिसको कर देना पड़ेगा। तो गिरमिटिया प्रथा 1917 में समाप्त हो गई थी। गांधी जी चंपारण किसके बुलावे पर गए थे दोस्तों? ये चंपारण जो हुआ था, गांधी जी ने बहुत शानदार, मतलब एक अभूतपूर्व जीत थी। तो गांधी जी चंपारण गए थे। चंपारण कहाँ पर है ये आप बताएंगे आगे, हमने क्वेश्चन डाला है इनकी पीडीएफ के अंदर, आगे हम बताएंगे आपको, तब तक आप सोचिए। गांधी जी चंपारण गए थे राजकुमार शुक्ल के कहने पर, ब्रजकिशोर बाबू, मदन मोहन मालवीय, राजेंद्र प्रसाद के कहने पर नहीं गए थे। चंपारण के एक महान थे राजकुमार शुक्ल, जिन्होंने उन्हें बुलाया और राजकुमार शुक्ल के कहने पर गांधी जी चंपारण गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, चंपारण आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? जब चंपारण आंदोलन प्रारंभ हुआ दोस्तों, तो चंपारण का आंदोलन प्रारंभ हुआ 1917 के अंदर। 1917 के अंदर चंपारण का आंदोलन प्रारंभ हुआ और गांधी जी चंपारण गए थे किसके कहने पर? राजकुमार शुक्ल के कहने पर।
उसके बाद आता है दोस्तों कि साबरमती आश्रम की स्थापना कब हुई? साबरमती आश्रम की स्थापना हुई थी 1917 के अंदर। कब हुई थी दोस्तों? 1917 के अंदर। 1915, 18, 17 गलत है। लगभग अधिकांश चीज़ें गांधी जी के जीवन में 13, 14, 15, 16, 17 सालों के अंदर हुई है। अहमदाबाद मजदूर आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? अहमदाबाद मजदूर आंदोलन 1918 के अंदर प्रारंभ हुआ। 1915, 17 और 19, 16 गलत है। अहमदाबाद मजदूर आंदोलन 1918 के अंदर हुआ है। दोस्तों आप इन सभी क्वेश्चनों को अगर नोट करना चाहे तो नोट कर लीजिए, अदरवाइज हमारे इन यूट्यूब वीडियोस को सेव कर लीजिए ताकि आप भविष्य में इनको देख पाएँ। और आपको कुछ नहीं करना है, केवल अपनी आंख बंद करके कान में ईयरफोन लगा के और इनको केवल सुनना है। जैसे मैं क्वेश्चन बोलता हूँ आपके माइंड में उसका आंसर क्लिक हो जाना चाहिए। देखेंगे दोस्तों, अहमदाबाद मजदूर आंदोलन प्रारंभ हुआ 1918 के अंदर, साबरमती आश्रम की स्थापना हुई 1917 के अंदर। खेड़ा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? खेड़ा आंदोलन प्रारंभ हुआ था दोस्तों 1918 के अंदर। 1918 के अंदर खेड़ा आंदोलन प्रारंभ हुआ। देखो दोस्तों क्वेश्चन आ गया, चंपारण कहाँ स्थित है? मैंने आपको बोला था, शायद आपके दिमाग में आया होगा अब तक, बिहार में चंपारण स्थित है। बहुत अच्छा दोस्तों, आप लोगों का सहयोग रहेगा, आप अच्छे से सोचिएगा, अच्छे से पढ़िएगा। चंपारण बिहार के अंदर स्थित है। खेड़ा कहाँ पर स्थित है? खेड़ा तो नाम काफ़ी प्रसिद्ध है, हमने सुना है। अच्छा, गुजरात स्थित है, गुजरात में स्थित है। महाराष्ट्र, बंगाल, बिहार के अंदर ऐसा कुछ नहीं हुआ। गांधी जी दोस्तों जैसे बिहार का नाम आता है चंपारण बिहार, ये बिहार और भी किसी चीज़ से प्रसिद्ध है। बिहार में जहाँ तक माना जाता है कि शायद जो पहले के सारे काल थे, सुरमा थे, सारे बिहार में हुए थे। सम्राट अशोक, मौर्य काल प्रारंभ वहाँ से होता है, बौद्ध धर्म वहाँ से प्रारंभ होता है, जैन धर्म वहाँ से प्रारंभ होता है, बहुत सारी चीज़ें प्रारंभ होती है दोस्तों। खेड़ा गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट 25वां क्वेश्चन आता है दोस्तों कि खेड़ा आंदोलन के दौरान प्याज चोर की पदवी किसे प्राप्त हुई थी? <laughs> खेड़ा आंदोलन के दौरान प्याज चोर की पदवी प्राप्त हुई थी मोहनलाल पांड्या को। सरदार पटेल, शंकरलाल पारीक या अनुसुईया बहन को नहीं हुई थी। मोहनलाल पांड्या को प्याज चोर की पदवी प्रारंभ हुई थी। चंपारण आंदोलन का क्या कारण था? सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन माना जाता है। चंपारण आंदोलन का कारण क्या था? नील की खेती, प्याज की खेती, आलू की खेती, सेब की खेती, ऐसा कुछ नहीं था, नील की खेती। अब दोस्तों एक बार सोचिए कि जिस बारे में हम पढ़ रहे हैं थोड़ा सा हमें उसके बारे में अगर पता हो तो शायद मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छा रहता है। तो ये नील की खेती करने से आंदोलन करने का क्या कारण था, इसके पीछे क्या कारण रहा होगा? जैसा हमने पढ़ा दोस्तों, क्या होता था कि जो अंग्रेज सरकार थी ये यहाँ से हिंदुस्तान से नील की खेती करके उस नील को बाहर विदेश इंग्लैंड भेजा करती थी। अब वो नील इंग्लैंड भेजा करती थी तो हमारे दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि ये नील क्यों ना वो वहीं पे पैदा कर ले, हिंदुस्तान में पैदा क्यों करे? तो दोस्तों इसके पीछे कारण ये था कि नील की खेती जिस खेत में उगती है वो खेत बंजर हो जाता है, इसलिए ये लोग नील की खेती हिंदुस्तान में करवाते थे ताकि हिंदुस्तान की ज़मीन बंजर हो, उनसे उन्हें कोई मतलब नहीं है। कैंसर हो तो हिंदुस्तान में हो, इंग्लैंड में कुछ नहीं होना चाहिए। और इंग्लैंड का सूरज तो कभी अस्त होता नहीं था, हम सभी जानते हैं।
देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह किसे माना जाता है। गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह ही चंपारण आंदोलन को माना जाता है, क्योंकि अहमदाबाद मजदूर आंदोलन, खेड़ा आंदोलन या असहयोग आंदोलन को नहीं माना जाता है। चंपारण आंदोलन चालू हुआ था जो बिहार के अंदर हुआ था, इसको ही गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह माना जाता है। ये चंपारण आंदोलन नील की खेती के कारण हुआ था। 28वां क्वेश्चन आता है दोस्तों कि भारत में गांधी जी का प्रथम वास्तविक सत्याग्रह किसे माना जाता है। गांधी जी का प्रथम वास्तविक सत्याग्रह माना जाता है खेड़ा आंदोलन को। असहयोग आंदोलन, अहमदाबाद मजदूर आंदोलन, चंपारण आंदोलन को नहीं माना जाता है। खेड़ा आंदोलन को गांधी जी का प्रथम वास्तविक सत्याग्रह आंदोलन माना जाता है। वैसे तो प्रथम सत्याग्रह चंपारण को माना गया, लेकिन प्रथम वास्तविक सत्याग्रह खेड़ा आंदोलन को माना गया। चंपारण कहाँ है दोस्तों? बिहार के अंदर। और खेड़ा कहाँ पर स्थित है? गुजरात के अंदर। Very good. Next question देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 29, रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने मुंबई हड़ताल कब रखी? रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने मुंबई में हड़ताल रखी 6 अप्रैल 1919 को। 23 मार्च, 13 अप्रैल, 8 अप्रैल 1919 गलत है। 13 अप्रैल 1919 को भी एक विशेष घटना हुई थी जिसके बारे में हम सभी जानते हैं और इतिहास में बहुत चर्चित है और लगभग हिंदुस्तान का प्रत्येक छोटे से छोटा बच्चा भी इसे चर्चित है। इसका एक क्वेश्चन आप बना के हम लेके आए हैं आपके लिए, अभी नहीं बताएंगे इसको, थोड़ा अगले नेक्स्ट क्वेश्चन आ ही जाएगा वैसे तो शायद। देखो आ गया, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच करने हेतु कौन सी कमेटी गठित करी गई थी? जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था इसकी जांच करने के लिए एक कमेटी गठित हुई और वो उस कमेटी का नाम था Hunter committee. Simon committee, Minto committee, Macaulay committee नहीं थी। साइमन कमेटी के बारे में भी बात करेंगे दोस्तों अगर आगे क्वेश्चन, वैसे तो शायद इससे ज़्यादा रिलेटेड नहीं है इससे क्वेश्चन, लेकिन हम कुछ समय पश्चात, कुछ समय नहीं, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम जैसे ही गांधी जी की सत्य पर आधारित मेरी आत्मकथा, सत्य पर आधारित मेरे प्रयोग, उनकी आत्मकथा है, उसके केवल 5 भाग है, शायद ये उसका अंतिम वीडियो है होगा। अभी कुछ भाग और पढ़ने बच रहे हैं, उनसे पढ़ के भी हम क्वेश्चंस निकालेंगे और हम आगे एक मॉडल पेपर लेके आने वाले हैं दोस्तों। उस मॉडल पेपर के अंदर कि जो गांधी विचार संस्कार परीक्षा जो होने वाली है उसके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन या पेपर पैटर्न होगा वो किस प्रकार से होगा, उस पेपर पैटर्न की दोस्तों हम आपको PDF या आपके डिमांड पर आप जो कहेंगे वो आपको अवेलेबल भी करवाएंगे। तो दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच करने हेतु हंटर कमेटी का गठन किया गया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था हम सभी जानते हैं, 13 अप्रैल 1919, जिसका पहले भी अपन ने जिक्र किया था कि 6 अप्रैल 1919 को रोलेट एक्ट का विरोध किया गया था। 13 अप्रैल 1919, 11 अप्रैल 1919, 15 अप्रैल 1919 गलत है। 13 अप्रैल 1919 जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए हुआ था। और इसके अंदर दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन क्या बनता है कि गोलियां किसने चलाई थी? जनरल डायर ने चलाई थी। कहां पर है ये आप सोचिएगा अपने मन के अंदर। क्वेश्चन नंबर 32, वैसे बता देता हूं आपको जलियांवाला बाग कहां पर स्थित है? अमृतसर।
क्वेश्चन नंबर 32 कि कांग्रेस ने किसकी अध्यक्षता में जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच समिति गठित की थी? जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, जैसे पूरे हिंदुस्तान में निंदा हुई थी अंग्रेजों की इस करतूत की, तो महात्मा गांधी की जांच समिति नहीं हुई थी, चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू नहीं हुई थी, मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच समिति का गठन हुआ था। कि आखिर हुई क्यों, हुआ क्यों ऐसा? नेक्स्ट क्वेश्चन होता है दोस्तों कि गांधी जी के लिए पहली खादी की धोती किसने तैयार की थी? गांधी जी के लिए पहली खादी धोती गंगा बहन ने तैयार की थी दोस्तों। अनुसुईया बहन, मगनलाल, रामजी नहीं है, गंगा बहन जिनसे उनका विशेष प्रेम था, जिन्हें वो अपने बहन के रूप में माना करते थे दोस्तों, तो उन्होंने गांधी जी के लिए पहली धोती तैयार की थी, पहली धोती तैयार की इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मेरे पास एक बड़ा सहारा था जो आज टूट गया, गांधी जी ने किसके निधन पर यह शब्द कहे कि मेरे पास एक बड़ा सहारा था जो आज टूट गया है? गांधी जी ने किसके निधन पर यह शब्द कहे थे दोस्तों? गोपाल कृष्ण गोखले के लिए नहीं, मदन मोहन मालवीय के लिए भी नहीं, फिरोज शाह मेहता के लिए भी नहीं, बाल गंगाधर तिलक के निधन पर यह शब्द कहे कि मेरे पास एक बड़ा सहारा था जो मेरे जन आंदोलन के लिए मेरी हर एक एक्टिविटी में मेरा साथ देता था, वो आज नहीं रहा, मेरा सहारा था जो आज टूट गया, बाल गंगाधर तिलक के निधन पर उन्होंने कहा। क्वेश्चन नंबर 35 आता है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ? तो कांग्रेस के नागपुर आंदोलन के अंदर असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ। कोलकाता, बंबई, बेलगाम ये सब गलत आंसर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 36, क्वेश्चन नंबर 36 आता है दोस्तों कि कांग्रेस के किस विशेष अधिवेशन में असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को स्वीकार किया गया? कांग्रेस के किस अधिवेशन के अंदर, कि कांग्रेस, गांधी जी के जो अधिवेशन होते थे उनको कांग्रेस मूलतः नहीं माना करती थी कई बार, तो इसके अंदर एक अधिवेशन को किस अधिवेशन के अंदर गांधी जी के असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को स्वीकार किया गया? कोलकाता आंदोलन के अंदर, बंबई, नागपुर और मद्रास गलत है। तो ये असहयोग आंदोलन क्या था दोस्तों, इसके बारे में थोड़ा सा जिक्र कर लेता हूं जितना सा मुझे नॉलेज है कि असहयोग आंदोलन था दोस्तों कि गांधी जी ने कहा, सभी लोगों से आह्वान किया कि आप लोग अंग्रेज सरकार के किसी भी काम के अंदर सहयोग नहीं करें, जिस प्रकार, क्योंकि वो सरकार है वो हमेशा ही हम पर शासन दे रही चला रही है और हम पे ही शासन चला रही है और हमारे लोगों से ही करवा रही है, तो हम उनके सहयोग बंदा कर दें क्योंकि बिना हमारी सहायता के वो कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन के अंदर असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया गया था। 37वां क्वेश्चन आता है दोस्तों कि कांग्रेस के 1920 के कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष थे लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय थे। महात्मा गांधी तो वहां पर प्रस्ताव लेकर गए थे कि मैं असहयोग आंदोलन चलाना चाहता हूं। बाल गंगाधर तिलक, चितरंजन दास ऑप्शन गलत है। लाला लाजपत राय ने उनकी अध्यक्षता में प्रस्ताव भी स्वीकार कर लिया गया था कि आप असहयोग आंदोलन कीजिए, हम आपके साथ हैं।
क्वेश्चन नंबर 38 आता है दोस्तों कि गांधी जी ने असहयोग आंदोलन में किस पर सर्वाधिक बल दिया? असहयोग आंदोलन पर अहिंसा पर बल दिया, क्योंकि एक हिस्सा आता है कि कुछ लोगों के द्वारा अंग्रेज सरकार की पुलिस चौकी को उड़ा दिया गया था, जिसके अंदर बहुत सारे हिंदुस्तानी सैनिक भी मारे गए थे जो अंग्रेज सरकार के अधीन काम कर रहे थे। संघर्ष पर, रजामंदी पर, बहिष्कार पर नहीं था, लेकिन अहिंसा पर सबसे ज़्यादा बल दिया गया था कि हम असहयोग करेंगे लेकिन हिंसा नहीं करेंगे। इसके बाद क्वेश्चन आता है दोस्तों 39वां कि सत्य का संपूर्ण दर्शन किसके बिना असंभव है? अगर आप सत्य का दर्शन करना चाहते हो, गांधी जी ने अपने किताब सत्य पर आधारित मेरे प्रयोग, गांधी जी की जो आत्मकथा है वो गांधी जी की आत्मकथा का अर्थात होता है कि जब गांधी जी ने उन सत्य के लिए क्या क्या प्रयोग किए कि क्या मैं अभी तक भी अड़िग रह सकता हूँ सत्य पर। तो सत्य का संपूर्ण दर्शन किसके बिना असंभव है? अहिंसा के बिना असंभव है। अहिंसा आपको रखनी पड़ेगी। संघर्ष, भक्ति, त्याग अलग अलग जगह पर अलग अलग महत्वपूर्ण रखते हैं, लेकिन अहिंसा अगर आपने अपने मन में पाल ली कि मैं कभी हिंसा नहीं करूंगा तो आपको सत्य का संपूर्ण दर्शन हो पाएगा। क्वेश्चन नंबर 40 आता है दोस्तों कि गांधी जी के धर्म और राजनीति के संबंध में क्या विचार थे? गांधी जी क्या चाहते थे कि धर्म और राजनीति किस प्रकार से होनी चाहिए? गांधी जी थे, धर्म का राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, उपरोक्त दोनों भी नहीं है, कोई भी नहीं है, इसमें से धर्म और राजनीति में घनिष्ठ संबंध है। गांधी जी मानते थे कि धर्म और राजनीति में घनिष्ठ संबंध है, क्योंकि राजनीति धर्म पर आधारित राजनीति होती जाती है धीरे धीरे। क्वेश्चन नंबर 41 आता है दोस्तों कि 41 के अंदर आता है कि गांधी जी ने अपनी पुस्तक सत्य के प्रयोग में पाठकों को क्या शिक्षा देना चाहते थे? जो पाठक आप और हम, गांधी जी हमें क्या शिक्षा देना चाहते हैं? गांधी जी हमें कहते थे कि आप हमेशा सत्य बोलिए, आप अहिंसक रहिए, हिंसा नहीं करिए और नैतिक रहिए, नैतिक होइए। मतलब उपरोक्त चारों ऑप्शन सही है। दोस्तों गांधी जी के जीवन से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि गांधी जी के अंदर कोई अवतार थे या ऐसी जो हमारी भावना होती है कि वो कोई स्पेशल पावर लेके आए थे, ऐसा कुछ नहीं है। उन्होंने जो शक्तियाँ पैदा करी इस धरती पर आने के बाद स्वयं में परिवर्तन करके पैदा करी है, और वो परिवर्तन हमें अपने आप में लाने होंगे। हमें हमेशा सत्य बोलना है, अहिंसक रहना है, नैतिक होना है। नैतिक मतलब नीतियों पर चलना है, हमेशा अपने एक सिद्धांत हो। क्वेश्चन नंबर 42 आता है कि असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ 1 अगस्त 1920 के अंदर। बात कर लेते हैं थोड़ी सी, असहयोग आंदोलन कौन से अधिवेशन में पारित हुआ बताइए? कलकत्ता अधिवेशन के अंदर प्रारंभ हुआ, मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में। नेक्स्ट 43वां क्वेश्चन आता है कि असहयोग आंदोलन शुरू करने से पूर्व अंग्रेजों को गांधी जी ने कौन सा पुरस्कार लौटा दिया था? दोस्तों जिस प्रकार हिंदुस्तान में राजनीति चलती थी, अलग अलग आंदोलन होने के लिए प्रणेता काम करते थे, उसी के साथ साथ अंग्रेज सरकार भी कुछ ना कुछ किया करती थी। अंग्रेज सरकार ने गांधी जी को प्रलोभन के लिए केसर ए हिंद की उपाधि दी कि इस हिंद के, इस दुनिया, इस हिंदुस्तान के केसर जो टोपी में लगता है, मतलब सिर माथे चढ़ाया गांधी जी को उन्होंने कि आप हिंदुस्तान के केसर ए हिंद हो। जुलू पदक या नाइटहुड सम्मान ऐसा नहीं है। केसर हिंद की जो उपाधि दे रखी थी उन्होंने सोचा कि शायद ये उपाधि देने के बाद गांधी जी आंदोलन नहीं करेंगे, लेकिन गांधी जी ने ये उपाधि उन्हें वापस लौटा दी कि मुझे ये उपाधि नहीं चाहिए, क्योंकि इसका पब्लिक में गलत मैसेज जा रहा था। क्वेश्चन नंबर 44 आता है दोस्तों कि कलकत्ता विशेष अधिवेशन 1920 में किसने कहा कि अंग्रेजी सरकार शैतान है जिसके साथ सहयोग संभव नहीं है। विशेष अधिवेशन 1920 कहाँ हुआ? कलकत्ता के अंदर। गांधी जी ने क्या कहा? असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को पारित करवाया कि अंग्रेजी सरकार शैतान है जिसके साथ सहयोग संभव नहीं है, ऐसा गांधी जी ने कहा था वहां पर। मदन मोहन मालवीय अध्यक्ष, चित्तरंजन दास, लाला लाजपत राय, ये ऐसा कुछ नहीं ऑप्शन। MahatmaGandhi ने कहा कि अंग्रेजी सरकार शैतान है। कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन 1920 के अध्यक्ष सभापति कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री, जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू नहीं थे। विजय राघवाचार्य जो थे वो कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन 1920 के अध्यक्ष हैं। दोस्तों हमने ऑप्शंस को इसके अंदर पहले से थोड़ा सा हाईलाइट किया हुआ है ताकि आपको भी एक बार पढ़ने में थोड़ा सा क्लिक हो, लेकिन आप हमारे इन वीडियोस को दोस्तों आंख बंद करके एक बार देखिए, एक बार आप इन्हें देखिए खुली आंखों से, फिर इसके बाद आंख बंद करिए और वापस से देखिए कि आपको क्या वो ऑप्शंस क्लिक हो रहे हैं आपके माइंड के अंदर, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस बन चुके हैं। लगभग मान के चलिए कि एक वीडियो के अंदर हम लगभग 35 से 40 क्वेश्चन लेके आते हैं, तो पांचवा वीडियो चल रहा है ये दोस्तों, लगभग 150-200 के आसपास क्वेश्चंस कलेक्ट हो चुके हैं हमारे पास। वैसे भी गांधी जी के असहयोग आंदोलन का विरोध किसने नहीं किया था? एनी बिसेंट ने तो विरोध किया था, चित्तरंजन दास, मोहम्मद अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना ने तो गांधी जी का हरदम विरोध किया है। तो ये अली बंधु थे, इन्होंने गांधी जी के असहयोग आंदोलन का विरोध नहीं किया था। इसके बाद दोस्तों आपको हमारा सब क्वेश्चंस, हमारे सिलेक्शंस पसंद आए होंगे। दोस्तों अब जो वीडियो बना है, मैं इस वीडियो पर आधारित कुछ क्वेश्चंस आपसे बनाना चाहता हूं कि क्या आपने अभी तक जो हमने भाग 4 बनाए, क्या उनके क्वेश्चंस आपको याद है? नॉर्मल सा क्वेश्चन बताता हूं दोस्तों, कुछ 5 क्वेश्चंस नॉर्मल से मैं आपके सामने पुट करता हूं। 5 क्वेश्चंस आप सुनिएगा, सुन के उनके कमेंट बॉक्स में मेरे को आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 1, गांधी जी की पिताजी की मृत्यु के अंतिम समय में उनके पास कौन था? ये क्वेश्चंस नहीं है, लेकिन मैंने किसी वीडियो के अंदर आपको ये बात बताई है। गांधी जी के पिताजी की मृत्यु के समय अंतिम जो 5 मिनट थे, जब उनके पिताजी के प्राण पखेरु उड़े थे, उस समय गांधी जी के पिताजी के पास कौन था? क्वेश्चन नंबर 2, गांधी जी के दादाजी का उपनाम क्या था? गांधी जी के दादाजी का उपनाम क्या था? इनका नाम और उपनाम दोनों बताइएगा, same to same question. Question number 3, Gandhi ji के पिताजी का नाम और उपनाम दोनों बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 4, गांधी जी की पत्नी कस्तूरबा गांधी जी ने को क्या छुड़ाने के लिए कस्तूरबा जी ने भी जिद की कि आप अगर वो चीज छोड़ेंगे तो मैं भी वो चीज छोड़ दूंगी, वो चीज क्या थी? क्वेश्चन नंबर 5, गांधी जी ने गांधी जी के जो पुत्र थे वो स्टीमर में कप्तान के साथ खेल रहे थे, तब उनके साथ क्या हादसा हुआ था? अब सोचिएगा दोस्तों इन चारों पांचों क्वेश्चंस के बारे में, और आप प्रतिक्रिया हमें अपनी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। हम आपकी कमेंट्स बॉक्स में आपकी प्रतिक्रिया का इंतजार कर रहे हैं। मॉडल पेपर आपके सामने बहुत जल्द पेश होने वाला है, आप इंतज़ार करिए। हमारे चैनल्स को शेयर कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए, चैनल्स पे अधिक से अधिक सब्सक्राइबर को बढ़ाइए। आपको गांधी संस्कार परीक्षा 2019 सत्य पर आधारित जो प्रयोग गांधी जी की आत्मकथा है, इसका एक ऑडियो विजुअल बहुत जल्दी रिलीज होने वाला है। इसी चैनल पर, इसी प्लेलिस्ट के अंदर मैं एक नया वीडियो डालूंगा जिसमें गांधी जी की जो संस्कार परीक्षा, गांधी संस्कार परीक्षा, जिसमें गांधी जी की आत्मकथा पर आधारित कुछ विशेष विशेष पहलुओं पर आधारित एक विजुअल आएगा, ऑडियो विजुअल, जिसको आप केवल सुनिए कान में लगा के, आपको इस परीक्षा की तैयारी के लिए बहुत अच्छा मैटर मिलेगा। ठीक है दोस्तों, thank you, जय हिंद।